हेलो स्टूडेंट्स, मैं पीयूष राजपूत और आपका अपना चैनल piyush coaching classes। जैसे बच्चों हमारी casestudy क्वेश्चंस की एक सीरीज चल रही है और हम अपने चैप्टर लाइट यानी रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शंस के पैसेज को कर रहे थे, उसी को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं अपना नया पैसेज, पैसेज नंबर 10 क्या कहता है। कह रहा था refraction of a light on going from one medium to another take place according to law which are known as the law of refraction of light. Okay, the ratio of sine of angle of incidence to sine of angle of refraction is always constant for the pair of media is constant contact. ठीक है ना, यानी कि अगर कोई भी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो उसकी मीडियम बदलने से स्पीड बदल रही थी और उसके जो sine of angle of incidence और sine of angle of refraction होता है उसका रेशियो कांस्टेंट होता है और वो हमारे पास गिवन है sine i upon sine r is equal to constant. ठीक है, इसको बोलते हैं हम Snell's law. This constant is called the refractive index of the second medium with respect to first medium. The refractive index is also defined as the ratio of the speed light in vacuum to the जो हमारा refractive index होता है उसको हम सी ओवर वी, यानी कि जो लाइट की स्पीड है मीडियम में और जो लाइट की स्पीड है एयर में, यानी कि एयर की स्पीड, एयर में जो लाइट की स्पीड है और मीडियम में जो लाइट की स्पीड है उसके रेशियो को हम बोलते हैं refractive index. The incident ray and refracted ray and normal lie on the same plane. दूसरा लॉ क्या कहता है कि जो हमारी इंसिडेंट रे है और जो रिफ्रैक्टेड रे है और नॉर्मल दो तीनों के तीनों एक ही प्लेन में होंगे। इसको हम बोलते हैं स्नेल्स लॉ ऑफ refraction. पहले क्वेश्चन पाते हैं कि when light travel from air to glass. देखो बच्चों, अगर लाइट आपकी किस से जा रही है, ये आपका नॉर्मल है, ठीक है, और जो लाइट है वो आपकी इंसिडेंट हुई किस मीडियम में, एयर में, ये एयर से। और मैंने आपको बताया था जब भी आपकी रेयर टू डेंसर मीडियम में ट्रेवल करती है तो वो बैंड हो जाती है टूवर्ड्स नॉर्मल। ठीक है, ये एंगल आर है तो ये एंगल आई है। तो हमारा जो एयर है वो हमारा रेयर मीडियम है और जो ग्लास है वो डेंसर मीडियम है। इसका मतलब एयर में स्पीड ज़्यादा होगी। तो मैं ऐसे कह सकता हूँ क्या कि sine i upon sine r अगर है तो हमारे में अगर मैं एयर में उसकी स्पीड को वी वन नाम दे दूँ और ग्लास में वी टू, ठीक है ना, तो सिंपल सी बात है कि जो वी वन होगी वो बड़ी होगी क्योंकि वो रेयर मीडियम है और वो डेंसर मीडियम है। अगर ये वी वन बड़ी है वी टू से तो जो साइन आई है, क्या है बच्चों, जो साइन आई और साइन आर का जो रेशियो है बच्चों वो वन से बड़ा होगा क्योंकि डिनोमिनेटर छोटा है। डिनोमिनेटर क्या है, छोटा। अब डिनोमिनेटर छोटा है तो इसका मतलब वन से बड़ी वैल्यू होगी और साइन आई बड़ा होगा साइन आर से। और आपको पता भी है कि जब रे रेयर से डेंसर मीडियम में ट्रेवल करती है तो वो बैंड हो जाती थी टूवर्ड्स द नॉर्मल, जिसकी वजह से एंगल छोटा हो जाएगा। अब बताओ आपके पास कौन सा ऑप्शन हुआ कि एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा होगा एंगल ऑफ refraction से।
क्लियर है इतनी बात? चलो अब करा when light travel from air to medium the angle of incidence is 45 degree and angle of refraction is 30. The refractive index of second medium with respect to first medium. तो मैंने आपको बताया कि sine I upon sine R, ठीक है, इसका जो फॉर्मूला होता है आपके लिए mu two over mu one. अगर रे वन से किस में जा रही है टू, ये जो वन है कहाँ से जा रही है, टू कहाँ पर जा रही है, ये होता है। अब देखो आपके पास जो रे रे है वो कहाँ से जा रही थी, एयर से मीडियम में, और आपको पता ही है एयर का जो refractive index होता है वो वन होता है, आपको निकालना है टू का, और एंगल जो इंसिडेंस है वो है साइन फोर्टी फाइव। कितना है बच्चों, साइन फोर्टी फाइव, और ये है साइन थर्टी, और आपको पता ही है साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, तो साइन फोर्टी फाइव हो जाता है बच्चों वन बाई रूट टू, और साइन थर्टी हो जाएगा हाफ, तो म्यू टू, तो म्यू टू की वैल्यू आ जाएगी टू अपॉन रूट टू यानी कि रूट टू, और रूट टू होता है वन पॉइंट फोर। अब देखो कोई है क्या one point four one? Yes आपके पास है वन पॉइंट फोर वन, आपका फर्स्ट ऑप्शन हो गया। कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है बात इतनी? चलो अब करें in which medium the speed of light is minimum. मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि जो डायमंड होता है उसका refractive index सबसे ज़्यादा होता है, और जिसका refractive index सबसे ज़्यादा होगा सिंपल सी बात है उसकी स्पीड उस मीडियम में सबसे कम ही होगी। तो डायमंड जो है उसका refractive index ज़्यादा है तो स्पीड उसकी कम होगी। अब कह रहा है कि जो refractive index है ग्लास का 1.5 है और एयर में जो उसकी स्पीड दी हुई है वो दी हुई है, तो हम सिंपल सा फॉर्मूला लगा सकते हैं mu is equal to C over V, यानी 1.5 3 इंटू टेन की पावर एट अपॉन we, तो इससे ये कट जाएगा, कितनी बार आएगा, दो बार जाएगा, तो v की वैल्यू हो जाएगी टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। कोई दिक्कत तो नहीं है, देखो ऑप्शन है, हाँ जी ऑप्शन है ये, क्लियर है। चलो अब करें refractive index of A with respect to B is two, then the find the refractive index of B with respect to A. देखो बच्चों refractive index of A with respect to B उल्टा होगा वन अपॉन बी ए के, यानी कि एक मीडियम का अगर दूसरे से निकालते हैं तो दूसरे का अगर पहले से निकालें तो उसका रेसिप्रोकल होता है, और यहाँ पर ये कितना दिया हुआ है टू, तो ये हो जाएगा simple one by two, reciprocal कर दोगे तो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो यानी कि ऑप्शन हो गया। क्लियर है, पांचों के पांचों क्वेश्चन क्लियर है। तो मैंने आपको क्या बताया कि जब भी रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो रे की डायरेक्शन में चेंज होता है, यही चेंज इन डायरेक्शन आपको बताता है refraction. लाइट अगर रेयर से डेंसर में जा रही तो टूवर्ड्स द नॉर्मल, और डेंसर से एयर में जा रही तो अवे द नॉर्मल होती है। जिस भी मीडियम का refractive index ज़्यादा होगा उस मीडियम में उसकी स्पीड कम होगी। जैसे मैंने इसमें बताया कि डायमंड का refractive index ज़्यादा है तो उस मीडियम में उसकी स्पीड कम है। क्लियर है इतनी बात? तो पैसेज बिल्कुल क्लियर हो गया। तो बच्चों आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.